नमस्कार मित्रों, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सामुदायिक रेडियो केंद्र Hello Haldwani में आप सभी का स्वागत है। 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की तरंगों पर आप इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं। मैं शशांक शुक्ला, हिंदी विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय, आप सभी का यहाँ स्वागत करता हूँ। मित्रों, आज हम लोग रामचंद्र शुक्ल की जयंती के अवसर पर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। आज हिंदी के प्रमुख आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्मदिन है। चार अक्टूबर अठारह सौ चौरासी को अगोना बस्ती में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म हुआ था और 2 फरवरी 1941 को बनारस में कास काशी हिंदू विश्वविद्यालय के विभागाध्यक्ष के पद पर रहते हुए उनकी मृत्यु हुई थी। यानी एक अठारह सौ चौरासी से लेकर 1941 तक का जो समय रहा, छप्पन सत्तावन साल का आचार्य रामचंद्र शुक्ल का तो बहुत बड़ा ये समय नहीं है, लेकिन इस समय के बीच आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो काम हिंदी आलोचना के लिए या हिंदी साहित्य के लिए किया, वो अपने आप में कितना महत्वपूर्ण था। आज इन्हीं कुछ प्रश्नों पर आपके साथ मैं बातचीत करने जा रहा हूँ। हिंदी में आलोचना की परंपरा की जो शुरुआत होती है तो उस आलोचना की परंपरा की शुरुआत में बालकृष्ण भट्ट, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन और भारतेंदु हरिश्चंद्र की जो पीढ़ी थी, जिसे हम भारतेंदु युग के अंतर्गत रखते हैं, उस पीढ़ी ने पुस्तक समीक्षा के तौर पर जो आलोचना हिंदी में शुरू हुई, उस वहाँ से शुरू हुई संयुक्ता स्वयंवर की जो आलोचना अठारह सौ छियासी के आसपास पचासी और छियासी में हुई और प्रेमघन और बालकृष्ण भट्ट को प्रारंभिक आलोचक के तौर पे देखा गया। हालाँकि ये हिंदी आलोचना में भी एक विवाद का विषय रहा कि भारतेंदु का जो नाटक संबंधी एक लंबा लेख था, आलोचनात्मक लेख था और बेसिकली या वस्तुतः वो सैद्धांतिक लेख था, वो अठारह सौ तिरासी ईस्वी में प्रारंभ हो चुका था। तो एक तरह से सैद्धांतिक आलोचना और व्यवहारिक आलोचना का जो द्वंद्व था हिंदी आलोचना में, वो उस दौर में एक तरह से शुरू होता है। लेकिन बाद में चूँकि हिंदी आलोचना या आलोचना का मुख्य रूप या आधुनिक आलोचना जिसे हम क्रिटिसिज्म के रूप में, एक विधा के रूप में जानते हैं, वो व्यवहारिक आलोचना या पुस्तक समीक्षा या पुस्तक की केंद्रीयता के आलोक में वो समीक्षा पैदा हुई थी या उत्पन्न हुई थी। हम जब ये बात कहते हैं कि आधुनिक हिंदी आलोचना, तो उसके मूल में यही होता है कि उसके मूल में कोई पुस्तक होगी एक। लेकिन ये भी पूरी तरह से सत्य नहीं है, क्योंकि व्यवहारिक आलोचना के केंद्र में कोई पुस्तक होती है, लेकिन जब आलोचना के हम प्रकार करते हैं तो उसमें हम सैद्धांतिक आलोचना को भी रखते हैं और व्यवहारिक आलोचना को भी रखते हैं। व्यवहारिक आलोचना के लिए ये तो सही है, लेकिन सैद्धांतिक आलोचना को फिर हम किस प्रकार से उसमें फिट करेंगे, ये एक प्रश्न वहाँ भी खड़ा हो जाता है।
चूँकि राजशेखर ने बहुत पहले अपने ग्रंथ में भावित्री प्रतिभा और कवित्री प्रतिभा, कारित्री प्रतिभा और भावित्री प्रतिभा का जो द्वंद्व या दो वर्गीकरण उन्होंने किया था, उस रूप से भी आप इसको देख सकते हैं। हालाँकि वो कवि और आलोचक का द्वंद्व था, लेकिन कविता और आलोचना के साथ ही सैद्धांतिक आलोचना और व्यवहारिक आलोचना का द्वंद्व भी हिंदी में खास तौर से उत्पन्न हुआ, पैदा हुआ। इसलिए हम बालकृष्ण भट्ट को कुछ लोग पहले आलोचक के रूप में देखते हैं, कुछ लोग प्रेम भारतेंदु हरिश्चंद्र को देखते हैं। अभी भारतेंदु हरिश्चंद्र और बालकृष्ण भट्ट को हम समवेत रूप में एक साथ लेकर इस पूरी आलोचना परंपरा को देखते हैं, जिसमें आगे चलकर महावीर प्रसाद द्विवेदी आते हैं। और महावीर प्रसाद द्विवेदी की जो पूरी आलोचना थी, वो एक तरह से रीतिवादी सिद्धांतों की टकराहट से पैदा हुई थी और इसी क्रम में आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हिंदी आलोचना आती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल पर या उनकी आलोचना से बात करने से पूर्व मैं इस बात को आपके सामने रेखांकित करना चाहता हूँ कि शुक्ल जी का जो बड़ा काम हिंदी आलोचना में है, उतना ही बड़ा काम साहित्य के इतिहास लेखन में है और उतना ही बड़ा काम अनुवाद में है और उतना ही बड़ा काम निबंध में है। कहानी भी लिखी थी, लेकिन कहानी या कवि के रूप में जो उनकी पहचान है या उनकी जो कविताओं का संग्रह मधुस्रोत नाम से उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित होता है या उनकी हिंदी की आधुनिक या शॉर्ट स्टोरी की प्रारंभिक कहानियों में ग्यारह वर्ष का समय की जो हम गणना करते हैं, वो छोड़ दीजिए, उनके कुछ अपने महत्व की बातें हैं, लेकिन उसके अतिरिक्त जो उनका बड़ा काम है वो निबंध लेखन, इतिहास लेखन, आलोचना और अनुवाद लेखन और संपादन की दृष्टि से ये चार पाँच क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर रामचंद्र शुक्ल की मेधा ज़्यादा प्रशस्त रूप में हमारे सामने उपस्थित होती है, आती है। आचार्य राम इसके अतिरिक्त जो कोश का निर्माण करते हैं, हिंदी शब्द सागर और उसकी भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का इतिहास लिखते हैं। दरअसल ये दो काम शुक्ल जी के निर्माण का काम था। कोश जब वो निर्मित कर रहे होते हैं तो कोश निर्माण में जैसा श्याम सुंदर दास का ये बड़ा लोकप्रिय कथन कि कोश को शुक्ल जी ने बनाया और कोश ने शुक्ल जी को बनाया, तो जब कोश पे काम कर रहे थे शुक्ल जी, भाषा को लेकर, भाषा के संबंध में जो टिप्पणियाँ कर रहे थे, वो एक तरह से शुक्ल जी के अपने बनने की भी का भी समय है, बनने की भी प्रक्रिया उसमें हम देख सकते हैं। जब कोई भी कलाकार या आलोचक जब किसी चीज़ को बना रहा होता है तो वो खुद भी बन रहा होता है। जैसे कोई कलाकार कोई मूर्ति गढ़ रहा होता है तो उस मूर्ति गढ़ने में, वो चित्र बनाने में उसकी खुद के भाव संवेदन भी अपने ढंग से क्रियान्वित हो रहे होते हैं। ये शुक्ल जी के संदर्भ में भी इसी बात को हम समझ सकते हैं। तो कोश के निर्माण के दौरान शुक्ल जी इतिहास हिंदी साहित्य के इतिहास से जुड़ते हैं। कोश के दौरान ही वो भाषा पर उनकी विशेषज्ञता हासिल होती है। कोश के दौरान ही वो शब्दों और मनोवृत्तियों के द्वंद्व से भी भली भांति परिचित होते हैं, जो उनके चिंतामणि के निबंधों में हम देख सकते हैं। तो जो ये रूप था शुक्ल जी का कि हिंदी के लिए जो काम था, वो तो एक बड़ा आप ऐतिहासिक ढंग से कह सकते हैं कि प्रारंभिक तौर पे कोश भी निर्मित कर रहे थे, आलोचना भी निर्मित कर रहे थे और इतिहास के भी काम कर रहे थे, ये आधारभूत रूप में। आलोचक के रूप में अगर हम बात करें कि शुक्ल जी की का बड़ा योगदान हिंदी आलोचना में क्या है, तो कई बार शुक्ल जी को प्रश्न की, प्रश्नों के घेरे में भी खड़ा किया जाता है, स्वाभाविक है। आलोचना से परे भी कोई नहीं है और हर आलोचक की अपनी सीमाएँ भी हैं। शुक्ल जी की भी अपनी सीमाएँ हैं। शुक्ल जी की विशेषज्ञता, उनकी विशेषता, उनका आलोचना पर अपना अधिकार और उसके साथ ही उनकी कुछ कमियाँ। शुक्ल जी का जो पूरा आलोचना सिद्धांत या उनकी आलोचना के जो बीज बिंदु हैं वो एक तरह से भक्तिकालीन कविता है। सूर, तुलसी और जायसी, जो कि त्रिवेणी नाम से जिस, जो नागरी प्रचारिणी से जो पुस्तक निकली जिसमें तीन कवियों की आलोचनाएँ संग्रहित हैं, और उसके पहले उन्होंने तुलसीदास, सूरदास और जायसी ग्रंथावली की भूमिका नाम से तीनों का अलग अलग ढंग से जिस पे काम भी किया था। तो ये तीन जो जिस पर शुक्ल जी स्वतंत्र रूप से तीन कवियों पर विचार करते हैं, वो तीनों एक तरह से आप देखें तो भक्ति कविता के केंद्र में तीनों कवि हैं, तीनों भक्तिकालीन कवि हैं। और शुक्ल जी ने कबीर को छोड़ दिया है, मीरा पर छोड़ दिया है, जिसकी पूर्ति अन्य आलोचक करते हैं। तो एक आलोचक से हम ये अपेक्षा नहीं कर सकते कि वो हर व्यक्तित्व पर, हर पुस्तक पर मुकम्मल आलोचना करेगा। तो शुक्ल जी से भी हम अपेक्षा ये नहीं कर सकते। बावजूद जो शुक्ल जी जिन पे आलोचना करते हैं वो भक्तिकालीन कवि हैं। कहने का भाव ये है, या मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ वो ये कि शुक्ल जी की आलोचना के केंद्र में भक्ति कविता है। भक्ति कविता यानी मध्यकालीन कविता। प्रश्न ये उठता है कि शुक्ल जी की जो पूरी कविता है वो मध्यकाल तक ही केंद्रित क्यों रह गई, या शुक्ल जी अपने समकालीन छायावादी कविता आंदोलन के साथ न्याय क्यों नहीं कर सके? ये एक प्रश्न हमेशा रहा है शुक्ल जी की सीमाओं के संदर्भ में। अगर प्रश्न ये भी है कि अगर शुक्ल जी छायावाद को अपनी कविता का केंद्रीय विषय बनाते तो क्या उनकी आलोचना दृष्टि या उनकी आलोचना अलग किस्म की होती? भक्ति कविता एक बड़ा आलोचक के जो उसके प्रतिमान होते हैं, आधार बिंदु होते हैं आलोचना के, वो भी बड़े होते हैं। भक्ति कविता एक बड़ी कविता रही है अपने कलेवर में। शुक्ल जी के जो आलोचना प्रतिमान हैं वो तुलसी पर, सूर पर, जायसी के आलोक में विकसित होते हैं। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि छायावादी कविता के जो जो सीमाएँ हैं, वहाँ तक तो शुक्ल जी बहुत अच्छे ढंग से विश्लेषण करते हैं, छायावाद की कमियों की ओर भी इशारा करते हैं, लेकिन छायावाद की जो विशेषताएँ हैं, जो पूंजीवाद का व्यक्तिवाद था और जिसने हिंदी समाज संस्कृति को देखने की एक नई दृष्टि दी, उसकी ओर शुक्ल जी शायद नहीं देख पाए या उसकी ओर इशारा करके छोड़ देते हैं, उसका अच्छे से विश्लेषण नहीं कर पाए, जो काम आगे चलकर नंददुलारे वाजपेयी या दूसरे आलोचक करते हैं। शुक्ल जी की जो अंतर्निहित विशेषता थी वो इस रूप में देखी जानी चाहिए हिंदी आलोचना में कि शुक्ल जी एकमात्र ऐसे आलोचक रहे उस समय तक, बाद में, कि जिन्होंने व्यवहारिक आलोचना और सैद्धांतिक आलोचना दोनों पर समान रूप से अधिकार पूर्वक अपनी बातों को स्थापित किया। रस मीमांसा, अगर उनकी आप कृति पढ़ते हैं और रस मीमांसा में शुक्ल जी के सैद्धांतिक आलोचक के व्यक्तित्व को आप जिस ढंग से देखते हैं और जिस तरह से वो रस निष्पत्ति के सिद्धांत में अभिनव गुप्त की आलोचना से या उनके रस निष्पत्ति की व्याख्याओं से टकराते हैं, उसी प्रकार से हम व्यवहारिक आलोचना में सूर, तुलसी, जायसी के संदर्भ में उनकी कुछ निष्पत्तियों को देखते हैं। एक बड़ा आलोचक वो होता है जो सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों प्रकार की आलोचनाओं में अपने नए कथनों को प्रमाण प्रस्तुत करे। शुक्ल जी ये काम करते हैं। दूसरी बड़े आलोचक का एक काम और होता है कि हर कृति की मूल विशेषताओं तक वो पहुँचने का प्रयास करे। शुक्ल जी ये काम करते हैं। बड़े आलोचक का एक काम होता है कि कविता, साहित्यकार की भाषा संबंधी वर्गीकरण या उसकी अंतर्निहित विशेषताओं पर अपना प्रकाश डाले। शुक्ल जी ये काम करते हैं। एक बड़े आलोचक का ये भी धर्म होता है कि किसी कविता का मूल्यांकन उसके युग सापेक्ष सीमाओं या उसके प्रदेय के अंतर्गत ये काम करे। शुक्ल जी ये काम भी करते हैं। रामचंद्र शुक्ल की आलोचना दृष्टि में मैंने कहा कि सैद्धांतिक आलोचना, हालाँकि जो उनकी रस मीमांसा में रस सिद्धांत पर जो उनका मत था कि साधारणीकरण किसका होता है, आलम्बनत्व धर्म का होता है, वो एक तरह से खंडित हो गया, क्योंकि लोगों ने कहा कि ये विश्वनाथ का प्रभाव है शुक्ल जी के ऊपर और ये मूल रस निष्पत्ति के व्याख्याकार यानी ध्वन्यालोक के आनंदवर्धन और अभिनव गुप्त की बातों को वो समझ नहीं सके शुक्ल जी। तो एक अपने ढंग से रस निष्पत्ति के संदर्भ में, लेकिन इस खंडन के बावजूद या इस सीमा के बावजूद शुक्ल जी कविता क्या है इसकी समझ हमें बड़े अच्छे ढंग से बता देते हैं। जब वे कहते हैं कि सभ्यता कर्म में कविता कर्म और जैसे जैसे जटिलता बढ़ता, बढ़ती जाएगी, कविता और कठिन होती जाएगी, लेकिन कविता की ज़रूरत बढ़ती जाएगी। कविता क्या है निबंध? उनका, उनके व्यवहारिक आलोचना और सैद्धांतिक आलोचना दोनों के निकष का केंद्रीय तत्व है। रसात्मक बोध के विविध रूप, कविता क्या है, साहित्य में अभिव्यंजना बाद वगैरह वगैरह उनके बड़े चर्चित, बड़े महत्वपूर्ण लेख हैं, निबंध हैं, जिसे एक विद्यार्थी को सामान्य रूप से ज़रूर पढ़ना चाहिए। आत्मा की मुक्तावस्था जैसे ज्ञान दशा कहलाती है, वैसे हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। मनुष्य की मुक्ति के लिए मनुष्य की वाणी जो विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं। या साहित्य के इतिहास में साहित्य के इतिहास को परिभाषित करते हुए साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्तियों का संचित प्रतिबिंब होता है। ऐसे कुछ सूत्र कथन शुक्ल जी के पूरी आलोचना में बिखरे पड़े हैं। और ये इस तरह के इतने सूत्र वाक्य देने का जो काम था, वो हिंदी में अकेले आलोचना में शुक्ल जी कर रहे थे। कबीर की बात करते हैं, निराला पे बात करते हैं। कबीर और निराला दोनों रामचंद्र शुक्ल की आलोचना के केंद्र में नहीं रहे, लेकिन निराला की आलोचना करते हुए बहुवस्तु स्पर्शनी कह दिया। कबीर की आलोचना करते समय उन्होंने कह दिया कि प्रतिभा बहुत प्रखर थी। <clears throat> Ghananand को प्रेम के पीर कह दिया, मौन मधि पुकार कह दिया। इतनी तरह के सूत्रवाक्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना में बिखरे पड़े हैं, जिनके आधार पर बाद के लोगों ने स्वतंत्र स्वतंत्र ग्रंथों का निर्माण किया। शुक्ल जी आलोचना के एक ऐसे वटवृक्ष के समान थे, जिनकी जड़ें, जिनके बीज पूरे हिंदी आलोचना में यत्र तत्र बिखरे पड़े हैं और उसके आधार पर ढेर सारे वृक्ष के रूप में हिंदी आलोचना पल्लवित पुष्पित हुई। एक बड़े बड़े आलोचक का ये काम था। डॉक्टर देवराज जी ने कहा कि बड़े आलोचना के तीन महत्वपूर्ण काम होते हैं। एक तो कविता की का रसास्वादन, दूसरे उस रसास्वादन की अभिव्यक्ति और तीसरे उस रसास्वादन की अभिव्यक्ति के बाद साहित्य सिद्धांत निर्माण का प्रयास। शुक्ल जी ये तीनों काम करते हैं। हालाँकि साहित्य सिद्धांत निर्माण की दृष्टि से उनके सिद्धांत उस रूप में सफल नहीं रहे जितने की कविता क्या है इसकी समझ और उसकी व्याख्या करने का काम। लेकिन फिर भी हम शुक्ल जी को बड़े आलोचक के रूप में समादृत करते हैं, मानते हैं। एक हिंदी आलोचक के रूप में, हिंदी इतिहासकार के रूप में शुक्ल जी के सामने ये प्रश्न था कि जब वो इतिहास लिख रहे थे तो उनका आलोचक रूप आ जाता है, जब वो आलोचना कर रहे थे तो उनका इतिहासकार रूप होता। चूँकि उनकी आलोचना और इतिहास दोनों समानांतर रूप में एक दूसरे से टकराते हुए एक द्वंद्व के रूप में विकसित होती है। ये जो द्वंद्व था शुक्ल जी के आलोचक रूप का, इतिहासकार रूप का, क्योंकि एक बड़ा आलोचक इतिहास के प्रश्नों से टकराकर ही उत्पन्न हो सकता है, बन सकता है। या एक इतिहासकार की मूल रूप से दृष्टि, जैसे किरण वेलक ने कहा है कि इतिहास का मूल काम मूल्यांकन होता है, मूल्यांकन इतिहास का एक धर्म है। तो एज ए इतिहासकार, एक आलोचक के रूप में उसकी समझ जब तक पुख्ता नहीं होगी, वो इतिहास के रूप में भी वो अपने मूल्यांकन निर्णय नहीं दे सकता। शुक्ल जी का इसीलिए इतिहासकार और आलोचक रूप दोनों एक दूसरे के द्वंद्व से, दोनों एक दूसरे को गतिशील करते हुए विकसित होते हैं। और ये जो इतिहास और आलोचक का जो रूप था शुक्ल जी का, उसी रूप ने उनके निबंधकार रूप को भी विकसित किया। चिंतामणि के बहुत से निबंध भावपरक हैं, मनोविकार परक हैं। उन निबंधों को हम मनोविज्ञान के निबंध नहीं कह सकते, उन निबंधों को हम मनोवृत्तियों के विश्लेषण के ढंग से देख सकते हैं। अब आप ये देखिए कि भारतीय काव्यशास्त्र में स्थायी भाव और संचारी भाव दोनों को लेकर बात की गई है। मनोविज्ञान में केवल मनोवृत्तियों की बात की गई है। शुक्ल जी के जो निबंध हैं वो आप देखेंगे कि भारतीय काव्यशास्त्र और मनोविज्ञान के अतिरिक्त व्यवहारिक आलोचना या व्यवहारिक साहित्य या रस, रसपूर्ण साहित्य, इन सबको मिलाकर निर्मित हुए हैं। उसमें भारतीय काव्यशास्त्र के मनोवृत्तियों का विवेचन भी है, स्थायी भाव और संचारी भावों की मनोवृत्तियाँ भी हैं, रसपूर्ण भी हैं, उसमें लालित्य भी है, तो साहित्य का अपना रस भी है और मनोविज्ञान के आधार पर मनोविकारों पर आधारित है, इसलिए मनोविज्ञान की अपनी जमीन भी है और उसमें व्यक्तिवाद भी है, निबंध है चूंकि व्यक्ति स्वच्छंदता की बात भी है। यानी जो पूरा गांधी का जो पूरा समय था 1920 से 40 तक, जो शुक्ल जी की आलोचना या उनके कृतित्व का भी मुख्य भाग था, वो एक तरह से कहा जाता है कि वो व्यक्ति स्वच्छंदता या व्यक्तिवाद या पूंजीवाद के विकास की दृष्टि से वो बहुत ही महत्वपूर्ण काल था। गांधी का पूरा समय भी इसी ढंग से आप देख सकते हैं और पूरा छायावादी आंदोलन भी देख सकते हैं। रामचंद्र शुक्ल की अपनी, अपना जो पूरा निबंध साहित्य है, आलोचना दृष्टि है, उसका भी काल यही काल है। तो एक तरह से बहुत महत्वपूर्ण काल था और ये ऐसा काल था कि जिस काल में एक और भारतीय नवजागरण अपनी समाप्ति की घोषणा कर रहा था, उसी समय आधुनिकता का प्रवेश भी हो रहा था। 1936, 30 और 36 के बाद पूरे साहित्य पर, वैश्विक परिदृश्य पर जो बड़ी घटनाएं थी विश्व की, वो प्रभावित करने जा रही थी। तो एक तरह से साहित्य का जो अपना ट्रीटमेंट था, कलेवर, वो भी बदलने लगा था। अब साहित्य केवल किसी एक क्षेत्र विशेष का कोई साहित्य नहीं रह गया था, बल्कि उस साहित्य पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का प्रकाश भी पड़ने लगा था। 1936 में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हो या दूसरे बड़े प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, अस्तित्ववाद का प्रभाव हो, ये सभी कुछ साहित्य पर और हिंदी कविता पर, हिंदी साहित्य पर भी ये पढ़ने लगा था। तो छायावाद पर इसीलिए आप देखें कि दोनों का प्रभाव है, पश्चिमी साहित्य का और भारतीय साहित्य का। एक और वो रहस्यवाद, बंगला रहस्यवाद या भारतीय रहस्यवाद से प्रभावित है छायावाद, दूसरी ओर रोमांटिसिज्म आंदोलन से। तो समानांतर रूप से इसी बीच में शुक्ल जी ये काम कर रहे थे कि एक ओर भारतीय काव्यशास्त्र के रस सिद्धांत, अलंकार, वक्रोक्ति जैसे महत्वपूर्ण साहित्यिक सिद्धांतों से टकरा रहे थे, दूसरी ओर पश्चिम के जो आधुनिक चिंतन दिशाएँ थीं, चाहे वो टी एस इलियट हों या कॉलरिज हों या आपके आई ए रिचर्ड्स हों, शुक्ल जी इनसे भी टकरा रहे थे। आई ए रिचर्ड्स का भी शुक्ल जी की आलोचना पर प्रभाव है, क्रोंचे से तो टकरा ही रहे थे, और भारतीय सिद्धांत, काव्यशास्त्र का पूरा सिद्धांत। तो शुक्ल जी की जो आलोचना है वो भारतीय सिद्धांतों से भी टकराती है, पश्चिमी साहित्य सिद्धांतों से भी, और इनके बीच में निर्भीक होकर अपना एक स्वतंत्र आलोचना के सूत्र विकसित करते हैं, अपने सूत्रों को बनाते हैं। तो ये काम हिंदी आलोचना में शुक्ल जी उस समय कर रहे थे। तो इस दृष्टि से नहीं कि वो हिंदी आलोचना में ये काम पहली बार कर रहे थे, इस दृष्टि से कि वो हिंदी आलोचना में सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों तुलाओं पर, दोनों बिंदुओं पर नए साहित्य सिद्धांतों का निर्माण कार्य कर रहे थे और इसी निर्माण कार्य के बीच उनके निबंध साहित्य की उत्पत्ति होती है, उनके इतिहास ग्रंथ की उत्पत्ति होती है और उनके अनुवाद कार्यों की, जो अनुवाद कार्यों में शुरू से ही वो, चाहे वो शशांक का हो या इमेजिनेशन ऑफ उसका निबंध हो या राखल मेगस्थनीज का की इंडिका की का अनुवाद हो, ढेर सारे अनुवाद या हेवेल का अनुवाद हो, ढेर सारे अनुवादों का कार्य भी कर रहे थे। तो शुक्ल जी का एक और पक्ष है जो उनकी आलोचना और उनके इतिहास की बड़ी पुख्ता ज़मीन हमें देखने की दृष्टि देता है कि शुक्ल जी अपने साहित्य सिद्धांतों को निर्मित करने के लिए विज्ञान के पास जाते हैं, इतिहास के पास जाते हैं, समाजशास्त्र के प्रश्नों से टकराते हैं और एक आलोचक की जैसी मुकम्मल तैयारी होती है, जैसी पुख्ता तैयारी होती है, वो करके फिर हिंदी आलोचना के क्षेत्र में आते हैं। और ये बात के आलोचकों के लिए एक बड़े संकेत या बड़े बीज बिंदु को दे कर जाते हैं कि आलोचक का काम केवल कविता की व्याख्या नहीं है, आलोचक का काम उस युग सापेक्ष में कविता को स्थापित करना और कविता को देखना है। यानी आलोचक केवल व्याख्याता या भूमिकाकार नहीं है, बल्कि आलोचक का काम मूल्यांकन करना भी है। शुक्ल जी की ये और शुक्ल जी की आलोचना में रीतिवादी मनोवृत्तियों से टकराहट हो या कविता की रूपवादी दृष्टि से, चाहे वो छायावाद को स्वीकार करने का कारण हो, रीतिवाद को अस्वीकार करने का कारण हो और रीतिवाद के समानांतर भक्ति कविता को स्थापित करने का प्रश्न हो या अपने समय में प्रेमचंद की स्थापनाओं से सहमति व्यक्त करने का प्रश्न हो, किसानों के साथ खड़े होने का प्रश्न हो या भाषा विवेक के आधार पर रीतिकालीन कविता में ही घनानंद और बिहारी को अलग अलग दृष्टियों से देखने और बिहारी के बनस्पत घनानंद के पक्ष में खड़े होने की बात हो। शुक्ल जी की आलोचना बड़ी स्पष्ट है और उस स्पष्टता का कारण यह है कि उनको अपने वैचारिक निकषों के प्रति किसी भी प्रकार के कोई भ्रम या असंगति नहीं है, वो स्पष्ट है। और ये स्पष्टता ही उनको हिंदी आलोचना में एक बड़ा मुकाम बड़ी ज़मीन देता है। तो शुक्ल जी को याद करने का संदर्भ ये भी है कि हिंदी के प्रारंभिक कोशकार के रूप में शब्दों के विवेचन की दृष्टि से, भाषा की समझ, तमीज सीखने की दृष्टि से, हिंदी साहित्य के इतिहास को देखने की बुनियादी समझ की दृष्टि से, आलोचना में सैद्धांतिक और व्यवहारिक शब्दों की दृष्टि से, इस ढंग से शब्दों की दृष्टि से कि शुक्ल जी के कई शब्द ऐसे हैं जो अभी तक हिंदी आलोचना में एक प्रमाण के रूप में प्रस्तुत, जैसे एक साधनावस्था, सिद्धावस्था। एक बुनियादी समझ जो साहित्य की होती है, जो वो आलोचक बड़ा माना जाता है जो साहित्य की बुनियादी समझ पैदा करे। जैसे अब वो साहित्य की साधनावस्था और सिद्धावस्था दो पद देते हैं। साधनावस्था को कहते हैं कि संघर्ष का साहित्य, सिद्धावस्था को उपभोग का साहित्य। अब संघर्ष के साहित्य को उन्होंने सीधे जोड़ दिया तुलसी के साथ, जातीय चेतना के कवि साथ, और उपभोग के साहित्य को उन्होंने सूर या दूसरे प्रेम कविता के साथ जोड़ा। आलोचना के संदर्भ में अगर इस पे आप प्रश्न चिन्ह उठाना चाहें तो निश्चित रूप से इसे आप कह सकते हैं कि इस बड़ा सरलीकरण है। लेकिन अगर आप व्यवहारिक समझ की दृष्टि से बात करें तो आपको लगेगा कि ये आलोचना छात्रोपयोगी आलोच, आलोचना है और छात्रों को बुनियादी समझ साहित्य की दे रही है। इस ढंग से शुक्ल जी की ये जो पूरी आलोचना दृष्टि है, वो हमें साहित्य को देखने की, कविता को देखने की, इसीलिए कविता क्या है उनका निबंध 1909 से लेकर 1941 तक परिवर्धित, संशोधित होता रहा। यानी कविता की बेसिक समझ, बुनियादी समझ एक आलोचक पैदा करता है और शुक्ल जी ये काम हिंदी आलोचना में करते हैं। तो साहित्य के इतिहास की दृष्टि से और हिंदी साहित्य की बुनियादी आलोचना की दृष्टि से और उस साहित्य को जनता की चित्तवृत्ति के रूप में परिभाषित करने की दृष्टि से शुक्ल जी का महत्व हिंदी आलोचना में हमेशा अपनी कुछ सीमाओं के बावजूद, क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस तक बहुत से तथ्य, बहुत सा हिंदी का आधुनिक साहित्य प्रकाशित नहीं हो पाया था या हिंदी साहित्य बनने के क्रम में था, उन सब कमियों के बावजूद शुक्ल जी का अपना जो साहित्यिक बोध, इतिहास बोध और आलोचना बोध रहा, उसने हिंदी की पूरी पीढ़ी को तैयार करने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। हम किसी भी आलोचक से, चाहे वो रामविलास जी हो या हजारी प्रसाद द्विवेदी, इतनी बड़ी उम्मीद नहीं करते हैं कि वो सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों आलोचनाओं में किसी मूल्यों का निर्माण कर रहा हो, लेकिन शुक्ल जी ये काम करते हैं। तो आज ऐसे बड़े आलोचक, इतिहासकार, अध्यापक, अनुवादक, निबंधकार का जन्मदिन है और आज के दिन उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग की ओर से मैं ऐसे बड़े आलोचक को याद कर रहा हूँ। आज पूरा हिंदी विभाग इस बड़े आलोचक की आलोचना के स्मरण की दृष्टि से और उनके कृतित्व और उनके योगदान की दृष्टि से हम उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, नमन करते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि हिंदी का एक विद्यार्थी शुक्ल जी की आलोचना से ज़रूर कुछ महत्वपूर्ण निकष को, महत्वपूर्ण सूत्रों को प्राप्त करेगा और अपनी आ, समझ को, साहित्य की बुनियादी समझ को विकसित करने में योगदान देगा। तो इन्हीं कुछ शब्दों के साथ मित्रों मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।